मध्य प्रदेश में एक ऐसा भी गाव है, जहां प्रतिदिन रावन की पूजा होती है। अब यहां रावन लोग बनाने की मांग की है। बन्षज मानते हैं और इसलिए रावन की पूजा करते हैं। रावन को यहां रावन बाबा कहा जाता है। इतना ही नहीं। गाव की विवाहित महिलाएं जब इस मंदिर के सामने से निकलती हैं तो घूंखट कर लेती हैं। गाव के लोग मंदिर में रावन के दर्शन और पूजा करने प्रत्येक दिन आते हैं। गाव में किसी की शादी हो तो भी पहला निमंतरन रावन बाबा को ही दिया जाता है और इसकी शुरुवात प्रतिमा की नाभी में तेल भरकर की जाती है। यहां के लोग जब भी कोई नया वाहन खरीदते हैं, उस पर रावन जरूर लिखवाते हैं। रावन बाबा के मंदिर से उत्तर दिशा में तीन किलोमेटर की दूरी पर एक बूधे की पहाडी है। गाउ में प्रचलित है कि इस पहाडी पर प्राचीन काल में बुध्धा नामक एक राक्षस रहा करता था, जो रावन बाबा से युद्ध करने की बहुत इच्छा रखता था, लेकिन वह जब लंका तक पहुँचा तो वहां की चकाचौंध देखकर उसका क्रोध शांत हो एक दिन रावन बाबा ने इस राक्षस से पूछा कि तुम दर्बार में क्यों आते हो और हर बार बिना कुछ बताये चले जाते हो, तब बुध्धा राक्षस ने कहा कि महाराज में हर बार आप से युद्ध की चाह लेकर आता हूँ, लेकिन यहां आपको देखकर मेरा क्र योद्ध शान्थ हो जाता है, तब रावन बाबा ने कहा कि तुम वहीं मेरी एक प्रतिमा बना लेना और उसी से युद्ध करना, तब से यह प्रतिमा यहीं पर बनी हुई है, इस रावन मंदिर के पास स्थित तालाब है, बताया जाता है कि तालाब में रावन की तलवार अब भी मौजूद है।